हम बात कर रहे हैं Tej Pratap Yadav की। Tej Pratap Yadav patna से रांची के लिए निकले थे, लेकिन Jehanabad में उनका एक अलग ही रूप देखने को मिला। Tej Pratap Yadav अपने वही पुराने स्टाइल में जिपर जैकेट और जीन्स पहने हुए दिखाई दिए। ये मौका था Tej Pratap Yadav के Jehanabad में खाना खाने के लिए रुकने का। Tej Pratap Yadav नेताओं से, पार्टी कार्यकर्ताओं से काफी घुले मिले दिखाई दिए। आप तस्वीरों में देख सकते हैं Tej Pratap Yadav कुर्सी पर बैठे हैं और उनके अगल बगल में उनके पार्टी के नेता और कार्यकर्ता मौजूद हैं। Tej Pratap Yadav के बारे में कहा जा रहा था कि वो राजनीति से दूर हो गए हैं। हालांकि उनकी जो एंट्री patna में हुई, राजद कार्यालय जब वो पहुंचे, उस दौरान जो उन्होंने मीडिया से बातचीत में बातें कही, उसके बाद से कहीं ना कहीं बिहार की सियासत में एक बार फिर से हलचल तेज हो गई, क्योंकि Tej Pratap Yadav एक बार फिर से राजद कार्यालय में मौजूद थे, मीडिया से बातचीत कर रहे थे। मीडिया से बातचीत के बाद उन्होंने युवा नेताओं और कार्यकर्ताओं की एक बैठक ली। इस बैठक में 2019 के लोकसभा चुनाव को लेकर के रणनीति तय की गई। उसके बाद जब तेज प्रताप मीडिया से बातचीत करने लगे तो उस दौरान उन्होंने साफ-साफ कहा कि वो महाभारत के तर्ज पर अब जो लड़ाई है वो लड़ी जाएगी। उन्होंने बीजेपी की करारी हार जो कि विधानसभा चुनाव में हुई है पांच राज्यों में, उस पर राहुल गांधी की जमकर तारीफ की। उन्होंने साफ-साफ कहा कि वक्त बदल गया है और 2019 में बीजेपी और आरएसएस वाले को जनता भगाने की काम करेगी। आपको बता दें कि Tej Pratap Yadav Jehanabad में उनकी थोड़ी सी तबीयत बिगड़ गई, उसके बाद उनको डॉक्टरों की टीम ने देखा, जांच किया, फिर Tej Pratap Yadav आज रांची के लिए रवाना हो गए हैं। ऐसे में देखना होगा कि Tej Pratap Yadav की Lalu Prasad Yadav से मुलाकात हो पाती है या नहीं हो पाती है। हम थोड़ा सा पीछे अगर जाएं तो Tej Pratap Yadav ने जब अपनी पत्नी ऐश्वर्या राय को patna के सिविल कोर्ट में तलाक की अर्जी डाली थी, उसके बाद से Tej Pratap Yadav के बारे में कहा जा रहा था कि वो राजनीति से काफी दूर हो गए हैं, उन्होंने पॉलिटिक्स से दूरी बना ली है। लेकिन उनकी अचानक से पॉलिटिक्स में एंट्री कहीं ना कहीं इस बात को साबित करती है कि वो दूर नहीं थे, माहौल को भांपने का काम कर रहे थे। और तेज प्रताप भी लगातार इस बारे में कहते रहे हैं कि वो राजनीति से कभी भी दूर नहीं हुए। Tej Pratap Yadav Jehanabad में पार्टी कार्यकर्ताओं से उन्होंने मुलाकात की, उससे पहले patna में युवा नेताओं की मीटिंग ली। इससे कहीं ना कहीं कहा जा सकता है कि एक बार फिर से Tej Pratap Yadav एक्टिव मोड में आ गए हैं। हम आपको बिहार समेत देश दुनिया की तमाम खबरों से लगातार अपडेट रख रहे हैं। हमारे यूट्यूब चैनल पर जाइए, उसको सब्सक्राइब करिए। इसके साथ ही साथ हमारे फेसबुक पेज को भी जरूर लाइक करें।